हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की नई वीडियो हमने आप लोगों के लिए इसलिए बनाई है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इग्नू में मास्टर्स कर रहे हैं, उन लोगों के एग्जाम्स आ चुके हैं। उन लोगों का कहना है कि सर आपने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिए हैं, बस आप एक दो क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट बता दीजिए। सो गाइस, आप लोगों की ऑन डिमांड पर यह वीडियो हाजिर है। इसके अलावा वे सभी स्टूडेंट्स जिन्हें पश्चिम एशिया के देशों और भारत के बीच में संबंधों को जानना है तो आज की नई वीडियो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं या किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है। सो नाउ यहाँ पर मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि आपके एग्जाम में कई तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहली बात कि भाई पश्चिम एशिया के जो देश हैं और भारत के बीच में तनाव के क्या कारण हैं, या फिर किन बातों की वजह से पश्चिमी एशिया या भारत के संबंध खराब है, इस तरीके से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सो गाइस, इसका आंसर आपको कैसे लिखना है, एज ऑलवेज सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन आपको स्टार्ट करना है तो उसका परिचय आपको इंट्रोडक्शन देना होता है। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देंगे। दूसरी बात, अगर आपसे कोई भी क्वेश्चन आपसे पश्चिम एशिया और भारत के संबंधों को लेकर पूछ रहा है तो आज की इस नई वीडियो को देखने के बाद में आपको और कहीं कुछ तलाशने की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन दे दें। इंट्रोडक्शन में क्या है कि आज हम बात करते हैं पश्चिमी एशिया के देशों की। तो ये विश्व में सबसे एक तो परिवर्तनशील और दूसरी संघर्ष में संभावित क्षेत्र है, यानी यहाँ के जो देश हैं वो काफ़ी ज़्यादा संघर्ष कर रहे हैं, ना केवल विकास के लिए बल्कि लगातार ये एक ऐसा क्षेत्र रहा है जहाँ पर बहुत ज़्यादा संघर्ष हमें प्राचीन काल से ही देखने को मिला है। इस अगर हम बात करते हैं पश्चिम एशिया के मुख्य क्षेत्र में तो तीन धर्म जो है स्पेशली यहाँ पर निवास करते हैं। इसमें सबसे पहला यहूदी, ईसाई और इस्लाम धर्म यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ मानव इतिहास की कुछ महानतम सभ्यता जो है उनका उदय भी यहीं से हुआ है। अगर हम बात करते हैं मेसोपोटामिया की सभ्यता तो उसका उदय भी यहीं से हुआ है। और इसके साथ साथ अगर हम मुस्लिम साम्राज्य की बात करते हैं तो उनका भी शुरुआत या उनकी जड़ें कहीं ना कहीं यहीं पर ही आके हमें दिखाई देती है। इस सभ्यता में प्राचीन काल और मध्यकाल दोनों के टाइम में, एक तो आपको प्राचीन काल में दिखेगा अब्बासिड, अब्बासिड नाम याद रखना है आपको, और दूसरा ऑटोमन साम्राज्य जिसे हम तुर्क साम्राज्य से भी रिलेट करते हैं कई बारी, और साथ ही साथ ईरानी साम्राज्य के बीच में यहाँ पर काफ़ी उतार चढ़ाव हमें देखने को मिलता है। इसके साथ साथ 19वीं और 20वीं शताब्दी में हमें दिखता है कि जो मुस्लिम साम्राज्य है, ओटोमन साम्राज्य है, वो कमज़ोर हो जाता है, उसका पतन हो जाता है। और इसके बाद में पूरे विश्व में जो ब्रिटेन है वो मजबूत होने लगता है, यूरोप का जो ताकत है, यूरोप का जो परचम है पूरी दुनिया में लहराने लगता है। अब हम ये इंट्रोडक्ट के बारे में बात कर चुके हैं। अब हम, अब हम बात करेंगे कि भारत और जो पश्चिम एशिया के देश हैं उनके बीच में किस प्रकार के संबंध है, किस प्रकार के संबंध नहीं है। तो यहाँ पर हम देखते हैं भारत और जो पश्चिम एशिया के बीच में आर्थिक और सुरक्षा को लेकर क्या बातें हैं। तो सबसे पहले तेल आपूर्ति की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है। भारत अगर हम देखें अपनी आज जो तेल आपूर्ति यूज़ कर रहा है, तेल जो यूज़ कर रहा है भारत, तो सबसे ज़्यादा जो कच्चा तेल है वो इन पश्चिमी देशों से ही आयात करता है। तो इसीलिए हम लोगों के लिए आर्थिक पहलू से जो ये पश्चिमी देश हैं ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाते हैं। इसी इसी के साथ साथ देखेंगे कि अरब और इजराइल का जो युद्ध है, इसके अलावा ईरानी युद्ध है, इराक युद्ध है, या फिर जो कुवैत का संकट है, इन सभी में हमने देखा कि भाई हमारी जो तेल आपूर्ति है, जब इन देशों पे संकट आया है तो हमारे देश में जो इन्फ्लुएंस है, जो महंगाई है, वो कहीं ना कहीं काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है और हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था बहुत जल्दी प्रभावित हो जाती है। इसीलिए हमें आर्थिक पहलू से क्या करना है, इन देशों से अपने संबंध अच्छे बनाए रखना काफ़ी ज़रूरी है। इसके साथ साथ हम ये देखते हैं धन परिप्रेक्ष्य से, तो धन परिप्रेक्ष्य से अगर हम देखेंगे लगभग पचास हज़ार पचास हज़ार यानी 3.5 मिलियन से अधिक भारतीय प्रवासी जो है वहाँ पर जाकर काम करते हैं और हर वर्ष वो क्या है, कुछ ना कुछ पैसा हमारे देश के लिए बिलियन डॉलर में हमारे देश के लिए जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है यानी एफडीआई है उसको बढ़ाने में हमारा मदद करते हैं। बहुत सारे देश आज ऐसे हैं जो रूरल एरिया से लोग विदेश कमाने जाते हैं, वहाँ पर उनकी कंपनियों में काम करते हैं और साथ साथ वहाँ से हमारे देश के लिए काफ़ी ज़्यादा विदेशी मुद्रा लेकर आते हैं। इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं कि भाई वहाँ पर क्या है, उग्र धार्मिक उग्र है, क्या है कि वहाँ पर आप सभी को पता है कि भाई भारत में अत्यधिक स्वदेशी मुसलमान आबादी है और कश्मीर में आतंकवाद मद्देनज़र रखते हुए भारत कई बार कठोर फैसले लेता है। तो इस चीज़ को लेकर जो वहाँ के देश हैं वो धार्मिक रूढ़िवादी होने के कारण कई बार भारत की आलोचना करते हैं। तो भारत और जो पश्चिमी एशिया के देश हैं उनके बीच में संबंध खराब होने का एक रीज़न आप ये भी याद रखेंगे कि भाई धार्मिक जो है उग्रवाद ये भी भारत और पश्चिमी एशिया के जो देश हैं उनके बीच में जो संबंध खराब करने की बात करता है। इसके बाद में पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं तो भाई पाकिस्तान लगातार जो है कश्मीर का मुद्दा उठाता है और पाकिस्तान एक इस्लामिक कंट्री होने के नाते कई बारी जो आईसीसी है ये कई बारी पाकिस्तान की प्रति सहानुभूति भी दिखाता है, इसलिए भारत को इस जगह पर नुकसान होता है। तो भाई भारत का कहीं ना कहीं यहाँ पर नुकसान देखते हैं। और साथ साथ यहाँ पर देखिए वाणिज्य संपर्क और व्यापार मार्ग की बात करते हैं तो हमने हम जानते हैं कि जब यहाँ पर मेसोपोटामिया की सभ्यता थी और हमारी जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी, तभी से ही इन दोनों सभ्यता के बीच में वस्तुओं का आदान प्रदान था। आज के समय में भी हम बात करते हैं तो भारत की अर्थव्यवस्था जब से भारत ने उदारीकरण की नीति अपनाई है उससे तो हमारे संपर्क मजबूत हुए हैं, लेकिन इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे भारतीय थे जो इन देशों में जाकर अपने काम को करते थे, अपने रोज़गार की तलाश में जाते थे। साथ ही साथ फारस की खाड़ी और सुएज नहर, ये दो ऐसे जल मार्ग हैं जो पश्चिमी एशिया के रास्ते में ही आते हैं और भारत के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत अपना अधिकांश व्यापार जो है यूरोप का उन्हीं मार्गों से करता है। अगर इन देशों से अपने संबंध खराब कर लेगा भारत तो उन व्यापारिक मार्गों का अच्छे तरीके से प्रयोग नहीं कर पाएगा।
इसके साथ साथ अगर हम देखें भारत की जो भारतीय नीति का उद्भव कहाँ से शुरू होता है, तो भारतीय नीति का उद्भव देखा आज़ादी के बाद से ही भारत ने गुटनिरपेक्ष रहने की बात करी। तो इसी में से कई देश ऐसे थे पश्चिमी देशों में से जिनके साथ हमारी दोस्ती हो गई थी। इसमें से अगर हम बात करते हैं तो आपने सुना होगा मिस्र के जो नासिर थे उनसे हमारी दोस्ती हो गई थी। और दूसरी बात अगर हम देखेंगे तो जो हमारा बैथिस्ट है इनसे भी हमारी घनिष्ठ दोस्ती जो है वो हो गई थी। इसके साथ साथ
सो गाइस, आप लोगों की अगर कोई भी क्वेरी है रिलेटेड टू स्टडी तो आप लोग हमें यहाँ पर हमारे इस ऑफिशियल Instagram की आईडी पे हमसे पूछ सकते हैं। यहाँ पर हमारी टीम में से कोई ना कोई आपकी जो प्रॉब्लम है उसको रिसॉल्व कर देगा। लेकिन अगर आप लोग पर्सनली मुझसे अपनी क्वेरीज को शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर मेरी ये Instagram आईडी है, आप यहाँ पर मुझे फॉलो करके अपनी क्वेश्चंस पूछ सकते हो। इसके अलावा एक अल्टरनेटिव हमारा यूट्यूब चैनल और है जिसके अंदर स्टडीज़ की वीडियो अब लगातार आप लोगों को मिलने वाली है, आर्ट्स पॉइंट क्लासेस। हालांकि उस पर कई सारी वीडियोस उस पर डाली जा चुकी है, लेकिन अब आप लोगों के लिए यहाँ से भी और यहाँ से दोनों जगह से मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगा, तो आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग SOL solution के नाम से फेसबुक पे आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं हमारे फेसबुक पेज से। इसके अलावा अगर आप लोग हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन होना चाहते हैं तो ये मास्टर्स के स्टूडेंट्स के लिए और ये ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जो अंडर ग्रेजुएट के स्टूडेंट्स हैं। इसके अलावा ऐसे स्टूडेंट्स अब ये ना सोचे कि SOL के लिए और ये IGNOU के लिए, आप लोग यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं, नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, ये इसीलिए इसको बनाए गए हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसके अलावा अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे यहाँ पर इस जगह पर शेयर करने का
परंतु हम एक चीज़ देखते हैं यहाँ पर कि हमें जब 1955 में अमेरिका ने सेंटो बनाया तो पाकिस्तान जो है वो इसका मेंबर बन गया और इसी कारण से जो पश्चिमी एशिया के देश है वो भारत को कम और पाकिस्तान को ज़्यादा महत्व देने लगे, ना केवल धार्मिक मामलों से बल्कि उस संगठन के लिहाजे से भी। इसके अलावा अगर हम देखेंगे भारत द्वारा फ़िलिस्तीन में जो इसराइल द्वारा हमला किया जाता है या इसराइल के साथ जो युद्ध होता है उसका भारत शुरू से ही कंडेम करता है, शुरू से ही भारत उसका खंडन करता है। और इसके अलावा ऐतिहासिक व्यापारिक मार्गों की वजह से भी भारत और उनके संबंध जो है वो बहुत अच्छे बने हुए हैं।
सो गाइस,
अब नाउ हम बात करेंगे एक एक करके फ़िलिस्तीन मुद्दे से लेकर सारे मुद्दे जिसमें भारत की क्या राय रही है और क्या पॉइंट ऐसे हैं जो हमारे और पश्चिमी एशिया के देशों के संबंध अच्छे बनाते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले फ़िलिस्तीन युद्ध की। तो फ़िलिस्तीन युद्ध आप सबको पता है कि जो फ़िलिस्तीन के रह रहे निवासी और इसराइल के बीच में हुआ, लेकिन इसराइल के और भारत के रिलेशन चाहे अच्छे हों या बुरे हों, लेकिन कभी भी भारत ने इसराइल का इस बात को लेकर समर्थन नहीं किया कि, कि जो इसराइल है वो फ़िलिस्तीन पे रह रहे देशों के ऊपर हमला कर दे और वहाँ पर जो भी आ, लोग हैं उन पे अत्याचार करे। भारत ने हमेशा इस नज़रिए से इसराइल को नहीं देखा या कभी भी उनका सपोर्ट नहीं किया। इसके साथ साथ देखेंगे फ़िलिस्तीन मुक्त संगठन PLO, फिलिस्तीन मुक्त संगठन आपको याद रखना है ये नाम। तो इसको इसको लेकर भारत ही एक ऐसा पहला देश था जो अरब कंट्री के अलावा जिसने इस संगठन को क्या करी थी, मान्यता दी थी। इसके साथ साथ 1975 में नई दिल्ली में फ़िलिस्तीन ने अपना कार्यालय बनाने की मांग करी थी और भारत सरकार ने उन्हें अनुमति भी दे दी थी। इसके साथ साथ हम देखेंगे 1980 में जो पीएलओ उनको एक राजनीतिक पहचान के लिए भी मंजूरी भारत की ओर से मिल गई थी। इसके साथ साथ भारत ने क्या किया कि भाई 25 जून उन्नीस सौ छप्पन में, छियानवे में, 25 जून उन्नीस सौ छियानवे में भारत ने गाज़ा पट्टी का आपने नाम सुना होगा, अभी ये काफ़ी ज़्यादा चर्चित मुद्दा था और ये अभी की जो घटना की वजह से भी ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। एक तो इसराइल से आपके रिलेशन पूछे जा सकते हैं और ऐसे भी। तो गाज़ा जो है यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो भारत ने अपने कार्यालय यहाँ पर खोला और गाज़ा ने भी हमें अनुमति दे दी थी कब, उन्नीस सौ छियानवे में। इसके साथ साथ फ़िलिस्तीन के कई नेताओं ने भारत की यात्रा करी है जिससे उनके जो संबंध है वो अच्छे हुए। इसके अलावा अगस्त 2001 में जो राष्ट्रपति अराफत दिल्ली आए थे और इसके बाद फ़िलिस्तीन क्षेत्र को लेकर भारत ने काफ़ी तकनीकी और आर्थिक सहायता देने की भी बात कही थी। इसके साथ साथ इसराइल देश के साथ संबंध भी आपको समझना है इसी के अंदर। तो भाई इसराइल 1950 में जब यहूदी देश के रूप में उभरा तो भारत ही पहला एक ऐसा देश था जिसने उसे मान्यता दी थी, पहली बात। दूसरी बात, भारत के स्टार्टिंग से जो इसराइल से संबंध है वो अच्छे नहीं रहे, पर उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में थोड़े से अच्छे संबंध स्थापित होना स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि इस समय भारत भी उग्र धार्मिक नीति के ऊपर खिलाफ था और साथ साथ विश्वव्यापी जो आतंकवाद है दोनों एक दूसरे का समर्थन कर रहे थे। तो हमारी जो सोच है एक जैसे से अच्छी मिलती थी, इस वजह से हमारे संबंध अच्छे हो गए। इसके साथ साथ भारत आज भी अपनी आपसी सहयोग को बढ़ाने की बात करता है इसराइल से, और जो भी आसूचना यानी इंटेलिजेंसी है उसका आदान प्रदान दोनों देश आज भी एक दूसरे के साथ करते हैं। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, अभी आपने देखा कि भाई भारत के जो बीजेपी की जो पार्टी है उन्होंने कई सारे ऐसे राजनेता हैं भारत के और विदेश, देश विदेश के भी, उनका पेगासस से जो कि इजरायली द्वारा निर्मित सॉफ्टवेयर है, पेगासस की सहायता से क्या की है, सबकी आसूचना करी है, यानी इंटेलिजेंस से उनकी जांच करी है कि क्या बातें करते हैं वो, क्या बातें नहीं करते। ओके, सो ये भी आपको आई होप क्लियर हो गया होगा। इसके साथ साथ दोनों देशों के बीच में, भारत और इसराइल के बीच में क्या है कि भाई भारत बहुत ज़्यादा शस्त्र खरीदता है उनसे, टेक्नोलॉजी, कृषि प्रौद्योगिकी, इन सब में दोनों का सहयोग बढ़ता जा रहा है। इसराइल भारत की मदद करने की बहुत ज़्यादा बात कर रहा है। इसके साथ साथ देखेंगे 1999 में जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है हमारे ब्रजेश मिश्र जी, वो इसराइल के दौरे पे गए। वहाँ पर जो इसराइल के प्रधानमंत्री थे जिनका नाम था इहुद बराक, इनसे उन्होंने मुलाकात की और दोनों के देशों में के बीच में संपर्क बढ़ाने की बात की। इसके बाद में आगे चल के हम देखेंगे कि जो गृह मंत्री लाल कृष्ण आडवाणी जी और विदेश मंत्री जो है जसवंत सिंह जी, उन वो भी क्या करते हैं, इसराइल का दौरा करते हैं और वहाँ पर दोनों के बीच में संबंध सामान्य होने की बात निकलकर सामने आती है। इसके साथ साथ हम देखेंगे 2003 में, 2003 में क्या हुआ कि भाई जो इसराइल के प्रधानमंत्री है उन्होंने भारत का दौरा किया और दोनों के बीच में द्विपक्षीय समझौते हुए।
इसके बाद में इराक के साथ में भी हम बात कर लेते हैं। इराक संकट के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी हमारे रिलेशन को शो करता है कि भाई जो भारत और जो इराक है, ये आप सबको पता है कि 1970 और 1980 के इसमें, इस टाइम पीरियड में दोनों के रिलेशन जो है बहुत अच्छे हो गए थे, क्योंकि दोनों ने एक ही समय पर संयोगवश सोवियत संघ से मैत्री संधि करी थी। भारत ने पहले 1971 में और इसके बाद इराक ने उन्नीस सौ बहत्तर में करी थी। इसका क्या रीज़न था ये मैं आपको कई वीडियो में बता चुका हूँ, क्योंकि 1971 में जब पाकिस्तान से हमारा युद्ध हुआ तो पाकिस्तान की मदद अमेरिका कर रहे थे, तो भारत की भी बहुत ज़रूरी थी कि कोई सहायता करे, इसलिए भारत ने अपने जो क्लोजली रिलेशन है वो किससे ज़्यादा बिल्ड कर लिए थे, वो सोवियत संघ से बिल्ड कर लिए थे। इसके साथ साथ देखेंगे आज भी भारत की जो ज़रूरत का थर्टी परसेंट जो स्रोत है हमारी तेल का, वो कहाँ से आता है, वो इराक से आता है। इसके अलावा आज भी नब्बे हज़ार भारतीय ऐसे हैं जो इराक में रह रहे हैं, भारतीय मूल के वहाँ काम कर रहे हैं। और साथ साथ जो अरब देश में से जो कश्मीर का जो मुद्दा है वो भी लगातार जो इराक है वो हमारा सपोर्ट में हमेशा रहता है। इसके अंदर अगर हम देखते हैं इराक के अंदर कई ऐसी भारतीय कंपनियां हैं, कई ऐसी फर्म हैं जहां पर मालिक हैं और बहुत सारी कंपनियां वहां पर निर्माण कार्य भी कर रही हैं। लेकिन जब इराक ने दो हज़ार, इराक ने जब उन्नीस सौ इक्यानवे में कुवैत पर आक्रमण किया तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल की जो कीमत काफ़ी ज़्यादा उछल गई थी। इसका असर भारत के ऊपर भी कहीं ना कहीं पड़ा और भारत को जो भुगतान करने में कठिनाई आ रही थी। इसके साथ 2003 में अमेरिका ने इराक पर हमला किया था तो भारत ने पूरी तरीके से इराक की आलोचना तो नहीं करी, लेकिन इस पे भारत ने मानवाधिकार के प्रति अपना दुख प्रकट किया था कि अमेरिका द्वारा गलत किया गया, क्योंकि आम सिविलियंस भी जो थे, आम नागरिक भी थे, वो भी उसमें मारे गए थे। यूएनओ में भी जब ये मुद्दा उठा था तो भारत ने अमेरिका की सैन्य कार्रवाई का कभी भी सपोर्ट नहीं किया और ना ही पूरी तरीके से आलोचना किया। 2003 में क्या होता है कि भाई ईरान के जो राष्ट्रपति हैं वो भारत का दौरा करते हैं और 2001 में जो भारत के प्रधानमंत्री है वो क्या करते हैं, तेहरान का दौरा करते हैं। इसके साथ साथ अगला पॉइंट आपकी हेडिंग बन जाती है, हेडिंग बनानी है आपको खाड़ी सहयोग परिषद जीसीसी। ये क्या है खाड़ी सहयोग परिषद, इसका जो गठन है अगर आप देखेंगे तो छह खाड़ी देश है उनके द्वारा हुआ है, जैसे सऊदी अरब, कुवैत, संयुक्त अरब अमीरात, इसके साथ साथ कतर, बहरीन और ओमान, ये छह देश हैं। कब बना था? 1981 में बनाया गया और यह ईरान में 1981 कब? 1979 में इस्लामी क्रांति को चुनौती देने के बाद में ये बना था। क्यों? क्योंकि इस समय अगर आप देखेंगे अफगानिस्तान में काफ़ी ज़्यादा सोवियत संघ का हस्तक्षेप हो गया था और साथ ही साथ क्या है कि ईरान के युद्ध के कारण क्या है अब जो इस्लाम धर्म है वो थोड़ा सा खतरे में आ गया था। इस कारण से इस्लाम को गलत प्रचार हो रहा था, इस चक्कर में इन्होंने अपना एक संगठन बनाया था। ये एक रूढ़िवादी इस्लामी संगठन है जिसकी भारत से ज़्यादा अच्छी रिलेशन नहीं बन पाते इसी कारण से, क्योंकि ये धार्मिक इस्लामवाद को बढ़ावा देने की बात करता है और साथ साथ मद्देनज़र कहीं ना कहीं आतंकवाद भी इसकी इनका सपोर्ट इनको मिल जाता है।
साथ ही साथ देखेंगे इनकी उग्र नीति के कारण भारत के साथ जो रिलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा खराब है। साथ ही अगर हम देखेंगे इन पश्चिमी देशों के साथ 1987 में इतना हमारा व्यापार होता 1.5 बिलियन का व्यापार होता था और आगे चल के अगर हम देखेंगे तो सन 2000 तक में ये 60 बिलियन हो गया। तो कितना ज़्यादा बढ़ गया, बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो ये हम ये कह सकते हैं कहीं ना कहीं अगर हम बात देखें कुल मिलाकर तो भारत और जो पश्चिम एशिया के देश हैं उनके संबंध किस प्रकार के रहे, किस प्रकार के नहीं, आज के इस वीडियो देखने के बाद में आपको पूरा क्लियर हो चुका होगा। और इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग और नई नई वीडियोस पाने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक आज की इस वीडियो को शेयर करेंगे। चलेगा इस मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।